Greetings everyone, welcome to the official channel of Law Prep Tutorial. Today we are going to discuss a very important topic, how to fill the OMR. OMR हमें क्वेश्चन करने के बाद भरनी चाहिए, एक सेक्शनल करने के बाद भरनी चाहिए, एक पैसेज करने के बाद भरनी चाहिए, या पूरा पेपर हो जाए उसके बाद हमें लास्ट में भरना चाहिए। और साथ ही साथ क्या है सही तरीका OMR भरने का? क्या ऐसा हो सकता है कि अगर हमने कोई OMR का बबल गलत भर दिया तो हम उसको ब्लेड से स्क्रैच करके वाइटनर लगा के दोबारा से भर दें? क्या ऐसा होता है कि अगर हमें चारों बबल हमने एक साथ भर दिए तो मशीन कंफ्यूज हो जाएगी और आपको ज़्यादा मार्क्स दे देगी? इन सभी मामले पे हम बात करने वाले हैं। बहुत बार स्टूडेंट्स ये कंप्लेन करते हैं कि सर उन्होंने मार्क तो 105 क्वेश्चंस किए थे, लेकिन शायद उनके 10-15 क्वेश्चन मशीन ने, CLAT कंसोर्शियम ने चेक नहीं किए। हर बार की ये कंप्लेन होती है, तो इसमें कहीं ना कहीं मिस्टेक आप करते हैं, जिसके लिए नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा एक फोटोग्राफ निकाला गया है जिसको मैं आपके सामने रख रहा हूँ। देखिए, इनकम्प्लीट बबल फिल करना अपने आप में गलत होता ही है। साथ में एक चीज़ और है जो बच्चों को पता होनी चाहिए कि अगर मान लीजिए बबल फिल करते टाइम पे आपने इसको सेंटर से फॉलो नहीं किया और आपने ऐसे एक लाइन बाहर खींच दी, तो ये चांस भी है कि ये भी एलिमिनेट हो जाएगा, ये भी एलिमिनेट हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि दो से ज़्यादा बबल आपने एक साथ भर रखे हैं तो वो भी काउंट नहीं होगा। आपका इंक अगर बाहर आ रहा है तो वो भी एलिमिनेट हो जाएगा। इसीलिए बबल फिलिंग का जो बेस्ट तरीका होता है कि आप बाहर वाली लाइन को पकड़िए, बाहर वाली लाइन को पकड़िए और उसी को रंगते हुए अंदर आ जाइए, तो आपकी लाइन बाहर नहीं जाएगी। आप बाहर वाली लाइन को पकड़िए और उसको पकड़ते हुए अंदर तक आ जाइए। फिर क्या होता है, जो गैप होते हैं वो हम ऐसे फिल कर देते हैं। तो इसमें हमको 3 से 4 सेकंड लगता है एक बबल भरने में, क्योंकि ये बबल्स ऑब्वियसली बड़े-बड़े हैं और पेन की निब क्या है, बहुत थिन है, इसीलिए मेरे को टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है। लेकिन अगर आप बबल भरते हैं किसी मोटी निब के पेन के साथ तो आप बहुत जल्दी ये काम करेंगे और आपकी ऐसी मिस्टेक, ऐसी मिस्टेक होने के चांस ही नहीं रहेंगे। कोशिश करते हैं, कुछ बच्चों को मैंने देखा है वो स्केच पेन लेके चले जाते हैं, ब्लैक कलर का स्केच पेन लेके चले जाते हैं, ऐसा देखा है मैंने। आप ये सब काम मत करिएगा, वो बॉल पॉइंट पेन सीधे कहते हैं आपसे, ब्लैक बॉल पॉइंट पेन होना चाहिए and that is what is required. तो फिर आगे देखिए और भी चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे अगेन हमारे सामने एक इंसाइट है कि टिक नहीं करना है, क्रॉस नहीं करना है, डॉट नहीं इस्तेमाल करना है, लाइन नहीं इस्तेमाल करना है, पार्शियली फिल्ड है, आउटसाइड द सर्कल नहीं मार्क करना है और एक से ज़्यादा सर्कल नहीं करना है, आपका वरना चेक नहीं होगा। दूसरा, मेरे हिसाब से जो आपको करना चाहिए आफ्टर एवरी पैसेज, आप जब पैसेज के 4 से 5 क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, once you are thorough with it, fill the OMR, fill the OMR. Please do not do it after every section मत करिए, आफ्टर एवरी सेक्शन मत करिए।
आफ्टर एवरी सेक्शन में मतलब 25 सवाल करने के बाद मत करिए। क्यों? क्योंकि अगर आप मान लीजिए आपने क्वेश्चन नंबर 1 2 3 4 करा हुआ है, 5 और 6 छोड़ा हुआ है, नहीं करना है आपको, 7 8 9 10 आपने फिर करा हुआ है, फिर आपने 11 12 13 जो है वो छोड़ा हुआ है। अब आप अगर एक फ्लो में करते हुए आ रहे हैं और आपने बबल फिल करना स्टार्ट किया, तो आपने यहाँ पे बबल फिल किया, यहाँ पे गलती से आपका ये बबल फिल हो गया, तो ये आपका जो है मार्क्स ख़त्म कर देगा। तो ये मिस्टेक, क्योंकि हम लोग ने ज़्यादा कंपटीशन इस उम्र में नहीं दिए रहते हैं, तो ये सारी मिस्टेक्स हमसे हो जाती हैं। इसीलिए after every passage please fill the OMR। It hardly takes 30 से ज़्यादा सेकेंड नहीं लगता है आपको करने के लिए, उतना टाइम हमारे पास रहता है। इनफैक्ट आप इस साइड पे अगर, जैसे आप कॉपी के दो साइड होते हैं, इस साइड पे अगर आप क्वेश्चन को रीड कर रहे हैं तो आप अपनी OMR को इस साइड पे रखिए, और अगर आप इस साइड पे on the, if you are on the right side you are solving this, तो keep the OMR on the left side, and that is how simultaneously you can do it without wasting much of the time. This is one thing that I would like to advise to all the aspirants who are appearing in CLAT 2025. So try to fill the bubble after every section, and the best advice is try to use a pen which is a little wide tipped, right? A pen whose nib is wide. इसके लिए कोई endorsement नहीं है, but the pens that usually are seen in the market and these pen are very easily available. In fact, आप आपके मॉक्स को भी इनसे करके करने की कोशिश करिए। ये आपका प्रैक्टिस सोर्स है। आप अपने मॉक्स को देते टाइम पे OMR filling को सीरियसली लिया करिए। इनफैक्ट मैं तो स्टूडेंट से बार-बार ये कहता हूँ कि आपका जो नाम फिल करना रहता है आपको, आप अपने OMR में अपने नेम को प्रॉपर करिए, हर एक लेटर और हर एक रोल, एक आर्टिफिशियल रोल नंबर बना दीजिए। आप अपना एप्लीकेशन नंबर जो है, एडमिशन नंबर जो है, उसको रोल नंबर की तरह लिखिए और उसको बबल करने के लिए टाइम रखिए। क्यों? क्योंकि आपका जो मेन क्वेरी रहता है कि सर क्या हमें एक्स्ट्रा टाइम मिलता है OMR filling के लिए, is there any extra time for OMR filling? तो इसका आंसर मैं आपको दे दूं कि एक्स्ट्रा टाइम नहीं मिलता है। No, there is no extra time for OMR filling. 120 minutes में ही आपको सब कुछ करना रहता है। वैसे यूजली 15 मिनट पहले आपके सामने कॉपी आ जाएगी, वो सील्ड पैक कॉपी आ जाएगी, OMR की, आ, वो एनवेलप आ जाएगा। इन्विजिलेटर अगर विनम्र होता है, काइंड होता है, तो वो यूजली 15 मिनट पहले OMR बांट देता है। लेकिन most of the times what I have seen is कि वो ऐसा नहीं करते हैं और 120 मिनट के अंदर ही आप, आपका पूरा का पूरा जो प्रोसेस होता है, जिसमें आपकी फ़ोटोग्राफ देख के आपका सिग्नेचर लेके आपकी अटेंडेंस मार्क करवाई जाती है, वो भी इसी 120 मिनट में होगा। OMR filling में जो आपकी डिटेल्स आपको भरनी होती है, नेम, रोल नंबर, वो भी 120 मिनट के अंदर आपको करनी रहती है। तो इसलिए आप ध्यान रखिएगा कि आप OMR filling को मॉक में सीरियसली लें, सिर्फ क्वेश्चन आंसर को ना फिल करें, सिर्फ आंसर्स को ना फिल करें, जबकि अपनी डिटेल्स को भी फिल करने की कोशिश करें। प्रैक्टिस प्रैक्टिस करते करते आपका जो टाइम पीरियड है वो बढ़ जाएगा। और कोशिश करिए कि ये वाले पेन आप लेने की कोशिश करिए।
ये सारे पेन हैं जो कि निप थोड़ी सी वाइड होती है और OMR फिलिंग में भरोसा, मतलब थोड़ा जो भरोसा आता है और टाइम कम लगता है। दूसरी चीज़ ये भी है कि बबल को भरते टाइम पे कभी भी पेन को लेटरली मत चलाइए, कभी भी पेन को वर्टिकली मत चलाइए। बबल फिलिंग के टाइम पे सर्कल को फॉलो किया करिए, try to follow the circumference and the rim, मतलब ऐसे करते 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 आपको अंदर आना है, ठीक है। You have to do like this. और जो गैप होता है वो हमारा क्या होता है, फिल हो जाता है। फिर से मैं दोहराऊंगा, अगर ये बबल है तो आपको बबल की बाउंड्री पकड़ के सर्कल करते हुए अंदर आना चाहिए और फिर जो गैप होता है उसको हम लोग धीरे से ऐसे पेन चला के कंप्लीटली क्या कर देते हैं, फिल कर देते हैं। तो ये ऐसे आपका बबल फिल हो जाता है। और this is the perfect strategy to fill the OMR। आपके कोई भी सवाल है OMR फिलिंग से लेके कोई भी सवाल है तो प्लीज़ इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा, हम उसका सोल्यूशन आपको वीडियो रिकॉर्डिंग के माध्यम से देने की कोशिश करेंगे। This was Harshvardhan Tripathi signing off. See you guys in the next.